NHPC limited, a government of India enterprise, NHPC office complex, sector 33, Faridabad, Haryana. यहाँ पे वेरियस पोस्ट निकली हुई है जिनकी सबसे पहले आपको बता देते हैं इंपॉर्टेंट डेट जो क्या है। स्टार्ट हुए थे ये 1 सितंबर 2021 के सुबह 10 बजे से और इनको आप ऑनलाइन APPLY कर सकते हैं 30 सितंबर 2021 रात ग्यारह बजकर पचपन मिनट तक। तो यहाँ पे हम बात करने वाले हैं सीरियल नंबर 2 पे आप देख सकते हैं Assistant RajBhasha Officer 40,000 से 1,40,000 तक इसकी सैलरी होगी। और यहाँ पे आपकी जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है वो ये है कि अगर आपके पास एमए हिंदी में है तो इंग्लिश आपका इलेक्टिव सब्जेक्ट रहा हो डिग्री लेवल पे, और अगर आपके पास एमए इंग्लिश में है तो हिंदी सब्जेक्ट रहा हो आपके पास डिग्री लेवल पे इलेक्टिव। और मास्टर डिग्री में सबसे ज़रूरी बात ये है कि मास्टर डिग्री में आपके होने चाहिए कितने अंक, 60%। जी हाँ, 60% मार्क्स आपके मास्टर डिग्री में होने चाहिए। उसके बाद बीए में कितने होने चाहिए, बीए केवल पासिंग है, यानी कि केवल क्वालिफाई अगर आपने किया है, चाहे कितनी भी परसेंटेज हो वो मैटर नहीं करेगा। इसके साथ साथ आपके पास होना चाहिए एक्सपीरियंस, 3 साल का एक्सपीरियंस जो 1 जुलाई 2021 तक कंप्लीट हो, और वो एक्सपीरियंस आपका होना चाहिए translation में, इंग्लिश से हिंदी और हिंदी से इंग्लिश। इसके बाद डिजायरेबल जो है knowledge of any language, local language की आपको नॉलेज होनी चाहिए या फिर डायलेक्ट भी चलेगी, और will be an advantage to the candidate applying for the post. अगर ऐसा उनको मतलब इस तरह की जानकारी उनको है तो यहाँ पे एडवांटेज होगी, उनको प्रेफरेंस दी जाएगी। उसके बाद है नॉलेज ऑफ संस्कृत या फिर मॉडर्न इंडियन लैंग्वेज, और इसके साथ साथ experience of organising Hindi classes और वर्कशॉप्स ऑन नोटिंग एंड ड्राफ्टिंग। और नंबर 4 पे आता है एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपीरियंस। तो अगर इस तरह के एक्सपीरियंस हैं, ये डिजायरेबल हैं, हैं तो आपको इसके लिए कुछ ना कुछ तो लाभ जरूर मिलेगा। इसके साथ साथ बात कर लेते हैं कि इसकी एज लिमिट क्या है। एज, एज लिमिट आपकी जो है वो 1 जुलाई 2021 तक इन्होंने मांगी है, और एज लिमिट आपकी होनी चाहिए 35 साल। टोटल वैकेंसी 7 हैं, जहां पे कैटेगरी वाइज बात की जाए तो ओबीसी के लिए 5 वैकेंसी, एससी एसटी के लिए एक एक वैकेंसी है। इसके बाद और भी कुछ ज़रूरी जानकारियां हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि किन किन कैटेगरीज को, जो डिसेबिलिटीज़ की कैटेगरीज हैं उनको कौन कौन सी वो कैटेगरी हैं जिनको इन्होंने यहाँ पे रखा है। तो आप अगर इस कैटेगरी में आते हैं किसी भी प्रकार की जो फिजिकली हैंडीकैप्ड हैं वो यहाँ पे देख सकते हैं। इसके बाद और भी है, यानी कि कई तरह के आपको अलाउंसेज यहाँ पे मिलेंगे, जिस तरह बेसिक पे तो मिलेगा ही, लेकिन डीए मिलेगा, एचआरए मिलेगा और सीए मिलेगा, पीआरपी मिलेगा, मेडिकल फैसिलिटी मिलेगी, social security benefits including PF, pension, gratuity etcetera, यानी कि कई प्रकार के आपको फुल सुविधाएं दी जाएंगी। तो काफ़ी अच्छी आपके लिए जो है अपॉर्चुनिटी है अगर आप इसके लिए एलिजिबल हैं। प्लेसमेंट है ऑल इंडिया में एनएचपीसी के जहां पर भी कोई ऑफिस है, डिपार्टमेंट है, वहां पे कहीं पे भी आपकी प्लेसमेंट हो सकती है। एप्लीकेशन फीस है जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए दो सौ पचास रुपये है। इसके अलावा SC, ST, PWBD, ex serviceman के लिए कोई फीस नहीं है। बात होती है महिलाओं की तो महिलाओं को भी फीस देनी पड़ेगी अगर वो ओबीसी, जनरल, ईडब्ल्यूएस में आते हैं तो।
इसके साथ है स्टेप्स फॉर अप्लाइंग, किस तरह से APPLY करना है, तो हमने यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, साथ में पीडीएफ भी दी है, इसको आप अच्छी तरह से देख लें। और क्या क्या आपको ज़रूरत पड़ेगी, यानी कि स्टेप वाइज इन्होंने बता रखा है कि किस तरह APPLY करना है और क्या क्या डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत है, किस तरह से आपको अपलोड करने, कितने रेशो में होने चाहिए, क्या उनका रेजोल्यूशन होना चाहिए, कितना उनका साइज होना चाहिए, किस फॉर्मेट में होने चाहिए। इसके साथ सिलेक्शन प्रोसेस, तो केवल एक आपका टेस्ट होगा और वो होगा ऑनलाइन टेस्ट। उसमें जितनी आपकी मेरिट आएगी, यानी कि मेरिट के बेस पर आपका चयन हो जाएगा। टेस्ट के जो सेंटर है वो 22 शहरों में आएंगे। यहाँ पे नाम लिखे हुए हैं अहमदाबाद, बेंगलोर, भोपाल, भुवनेश्वर, चंडीगढ़, चेन्नई, देहरादून, दिल्ली, गंगटोक, गुवाहाटी, हैदराबाद, ईटानगर, जयपुर, जम्मू, कोची, कोलकाता, लखनऊ, मुंबई, पणजी, रांची, रायपुर एंड शिमला। तो यहाँ पे 22 शहर हैं जो आपके नज़दीक है, उसके लिए उसका आप चयन कर सकते हैं। इसके बाद scheme of scheme of examination जो है, तो मीडियम आपका रहेगा इंग्लिश और हिंदी। एग्जामिनेशन का जो टाइम है 180 मिनट यानी कि 3 घंटे होगा। टोटल मार्क्स 200 होंगे। और यहाँ पे सब्जेक्ट्स देख लेते हैं, तो इसके लिए सब्जेक्ट क्या है जो दूसरी पोस्ट तो इनका नहीं देखेंगे, और हम यहाँ पे देखने वाले हैं फॉर Assistant RajBhasha Officer. तो इसके लिए 110 क्वेश्चन आपके लिए आएंगे, ठीक है। और 110 क्वेश्चन में 3 पार्ट आपको दिए होंगे। पहला पार्ट होगा 40 एमसीक्यू का, जहाँ पे 10 डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन होंगे। दूसरा पार्ट होगा 30 एमसीक्यू आएंगे और इसमें जनरल अवेयरनेस होगी। और नंबर 3 पे होगा रीजनिंग, वहाँ पे भी 30 एमसीक्यू आएंगे। हर एक क्वेश्चन के लिए नेगेटिव मार्किंग है, यानी कि 0.25 आपका डिडक्ट होगा अगर आपका क्वेश्चन का आंसर गलत पाया जाता है तो 1/4 की नेगेटिव मार्किंग है। जो आपके 10 डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चंस हैं उनकी कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है। इसके बाद रिलैक्सेशन क्या है, तो रिलैक्सेशन देखिए यहाँ पे एस सी एस टी को 5 साल की छूट मिलती है। और सबसे पहले आपको बता देते हैं कि 40% से अबव जो हैं, जो डिसेबल हैं 40% से अबव, वो पीडब्ल्यूबीडी यानी कि पर्सन्स विद बेंचमार्क डिसेबिलिटी में इसके अंडर आते हैं, इस कैटेगरी के। अदरवाइज 40 से कम है तो नहीं आएंगे। तो आप जो सर्टिफिकेट बनवाएं उसमें ध्यान रखें कि 40% से ज़्यादा डिसेबल होने चाहिए अगर कोई ऐसा है तो। इसके बाद देखिए यहाँ पे अपर एज लिमिट की बात कर लेते हैं, तो 5 साल मिलेंगे एस सी एस टी को, 3 साल मिलेंगे ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर को, और 10 साल मिलेंगे अगर कोई जनरल कैटेगरी से पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट है, 13 साल मिलेंगे अगर ओबीसी कैटेगरी से पीडब्ल्यूडी है, और 15 साल की छूट उसको मिलेगी जो एससी एसटी कैटेगरी से पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट है। और यहाँ पे देखिए upper age limit relaxed by 5 years for the candidate who had originally been domiciled in the state of Jammu and Kashmir during 1 जनवरी 1980 से 31 दिसंबर दो उन्नीस सौ नवासी तक जो जम्मू कश्मीर में रहा है उसको छूट मिलेगी 5 साल की। और यहाँ पे और भी कई सारी चीज़ें हैं जो आपको पढ़ने की ज़रूरत है, कुछ जनरल इंस्ट्रक्शंस है उनको आप ध्यान से देख सकते हैं। तो इसके लिए आप इस पीडीएफ फाइल को डाउनलोड कर सकते हैं और इसके लिए आप एलिजिबल हैं तो काफ़ी अच्छी जॉब आपको मिलने वाली है, क्योंकि कई सारे आपको अलाउंसेज वगैरह मिलेंगे। तो लिंक के लिए आप हमारी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जा सकते हैं, वहाँ से आप इसका लिंक आपको मिल जाएगा। वहाँ से डाउनलोड करके आप इसको एक बार अच्छे से पढ़ के और अगर आप एलिजिबल होते हैं तो इसके लिए APPLY कर सकते हैं।